नमस्कार प्यारे बच्चों। बच्चों, आज हम CLASS 8 की HAPPINESS STORY 3 पढ़ने वाले हैं, जिसका शीर्षक है राबिया की सूई। एक गांव में लोग हमेशा एक दूसरे की बुराई करने में लगे रहते थे। यह उनके दुख का एक बड़ा कारण था। गांव में एक संत महिला राबिया रहती थी। वह हमेशा लोगों को समझाने के लिए नए-नए तरीके अपनाती थी। एक शाम वह अपने घर के सामने कुछ खोज रही थी। जो लोग वहां से गुजर रहे थे उन्होंने राबिया को कुछ खोजते देखकर पूछा, क्या खो गया है? राबिया ने जवाब दिया, मेरी सुई गिर गई है। उन्होंने सोचा, बूढ़ी महिला है और आंखें भी कमज़ोर हैं, इसकी मदद करनी चाहिए। वे लोग भी उसके साथ मिलकर सुई खोजने लग गए, लेकिन तभी उनमें से किसी एक के मन में सवाल आया कि सुई तो बहुत छोटी चीज़ है, जब तक ठीक से पता न चले कि कहाँ गिरी है तो इतने बड़े रास्ते पर कहाँ खोजते रहेंगे। उसने राबिया से पूछा, माँ जी, यह तो बता दो कि सुई गिरी कहाँ है? राबिया ने कहा, सुई तो घर के भीतर गिरी है। राबिया का जवाब सुनते ही गांव के लोग चकित रह गए और कहने लगे कि हो ना हो, माई पागल हो गई है। सुई घर के भीतर गिरी है और यह घर के बाहर खोज रही है। यह बात जब उन्होंने राबिया से पूछी तो राबिया ने कहा, यह तो मुझे भी पता है, लेकिन भीतर अंधेरा है और बाहर रोशनी है। अंधेरे में खोजूं तो कैसे खोजूं? सुई तो केवल रोशनी में ही खोज सकते हैं। यह जवाब सुनकर तो गांव वाले हंसने लगे। वे राबिया से कहने लगे, लगता है बुढ़ापे में आपकी समझ गड़बड़ा गई है। घर में अगर रोशनी नहीं भी है तो भी खोजना तो घर में ही पड़ेगा। अब हंसने की बारी राबिया की थी। राबिया बोली, बेटा, बात तो आप समझदारी की करते हो, लेकिन मैं तो वही तरीका अपना रही थी जो तुम सबको अपनाते देखती हूँ। गांव वालों ने हैरत से पूछा, क्या मतलब? राबिया ने कहना जारी रखा, मैं रोज़ तुम लोगों को हमेशा दूसरों की बुराई करते देखती हूँ। असल में तुम सब दूसरों की खुशी खोजते हो और जब नहीं मिलती तो उनकी बुराई करते हो, जबकि खुशी तो खुद के अंदर होती है। तुम सब दूसरों के व्यवहार में, दूसरों के तोहफों में, दूसरों से मिलने वाले फ़ायदे में, दूसरों से मिलने वाली तारीफ और दूसरों के काम में खुशी खोजते हो, जबकि तुम्हारी खुशी तो तुम्हारे मन के अंदर खोई है। खुशी वहीं खोजो जहाँ खोई है। गांव के लोगों को अब यह बात समझ में आ गई थी कि राबिया उन्हें समझाने के लिए ही सुई खोजने का नाटक कर रही थी। बच्चों, अब कहानी से संबंधित प्रश्नों पर चर्चा करते हैं।
बच्चों, क्या उस गांव के लोगों की तरह आप भी अपनी खुशी बाहर ढूंढते हैं? कैसे? बच्चों, अपनी ज़िंदगी से कोई उदाहरण देकर बताइए कि क्या आपने कभी किसी से अपने मित्रों या संबंधियों की बुराई की है? यदि हाँ, तो बुराई करने के पीछे क्या कारण था? आप दूसरों में खुशी खोज रहे थे या कोई और कारण था? बच्चों, ऐसा अक्सर क्यों होता है कि दूसरों की बुराई करने पर लोग खुश होते देखे जाते हैं?